बचपन से आज तक यही सुनता और समझता आया हूँ कि वकील बनने के बाद सिर्फ काला रंग का कपड़ा कोट पहनकर कोर्ट तक जाना पड़ता है। आपको पता है, कभी-कभी सही जानकारी ना होने की वजह से भी पीछे रह जाते हैं और अपने ख्वाब को पूरा नहीं कर पाते हैं और बाद में पता चलता है कि ये तो बहुत आसान था, मैं कर सकता था, मैंने क्यों नहीं किया। ऐसे ही वकील बहुत सारे लोग बनना चाहते हैं, पर जानकारी ना होने की वजह से वकील नहीं बन पाते हैं। उनके अंदर सलाहियत भी होती है, रास्ता ना मिलने की वजह से वो दूसरे रास्ते पर बढ़ जाते हैं और मन लगाकर आगे चलकर काम नहीं कर पाते हैं। Channel WIN के प्रोग्राम Kamyabi ke Raste में आज हम बात करेंगे Career in Law. वैसे आपको बताता चलूं, आजकल कानून की पढ़ाई कोर्ट और कचहरी से भी बहुत आगे निकल चुकी है। देश और दुनिया में लगातार इसकी डिमांड भी बढ़ रही है। लॉ एक ऐसा प्रोफेशन है जिसमें आपको सब्र और लॉजिक स्किल के साथ आगे बढ़ना पड़ता है। लॉ में कामयाबी एक दिन में नहीं मिलती है, बल्कि लगातार मेहनत करने से मिलती है। इसमें ट्रेनिंग, एनालिसिस, एक्सपीरियंस के ज़रिए आसानी से आगे बढ़ा जा सकता है और आप एक नामचीन वकील हो सकते हैं। तो आइए हम जानने की कोशिश करते हैं आज के प्रोग्राम Kamyabi ke Raste में जनाब S. M. Raza सर से कि हम एक लॉ के अच्छे प्रोफेशनल कैसे बन सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ नाज़रीन, सलाम अलैकुम। मैं हूं Sajid Rizvi, आप तमाम नाज़रीन देख रहे हैं प्रोग्राम Kamyabi ke Raste. जैसा कि नाज़रीन आप तमाम को याद हो, पिछले एपिसोड में हम लोगों ने बात किया था Career Opportunities in Law कैसे बन सकते हैं। सर ने आपको बताया था कि आप क्लैट का एंट्रेंस एग्ज़ाम दे सकते हैं, बी ए एल एल बी कर सकते हैं, यानी इंटीग्रेटेड कोर्स के बारे में आपको बताया था। बहुत ही अच्छा कोर्स था। लेकिन अब इसके आगे हमें क्या करना है? एक बार हमारी बैचलर डिग्री अगर हो जाती है उसके बाद हमें क्या करना होता है, हमारे पास क्या ऑप्शन सामने निकल कर आते हैं। एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं जनाब S. M. Raza sir, faculty maths Sanand branch Mumbai से ताल्लुक़ रखते हैं। एक बार फिर से आइए उनसे मुलाकात करते हैं। सलाम अलैकुम सर।
अलैकुम अस्सलाम और तमाम नाज़रीन कराम, आपको सलाम अलैकुम।
जी
स्टूडेंट्स, आपका वेलकम है इस शो पे। लेकिन अपडेट्स साजिद साहब बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी एग्ज़ामिनेशंस जो हैं वो सारे जो होने वाले थे पहले, जो लॉकडाउन की वजह से रोक दिए गए थे, उनकी डेट्स आ रही हैं और बहुत ही
हम्म ओके, तो मतलब अभी जो न्यू अपडेट्स हैं पहले हम लोग उसके बारे में बात कर लेते हैं।
जी हाँ,
हाँ, तो मैं भी यही चाह रहा था कि हमारे प्रोग्राम का दस्तूर भी रहा है कि सबसे पहले अपडेट्स किया जाता है हमारे व्यूवर्स को, ताकि आने वाले दिन में वो होशियार रहें और तैयार रहें उसके लिए। तो अभी नई अपडेट से क्या आ रही है, क्योंकि आजकल के हालात ऐसे हैं कि नोटिफिकेशन एक हफ्ते पहले या एक दो दिन पहले ही आ जाता है।
राइट। और वजह भी यही है क्योंकि लॉकडाउन में सारी चीज़ें जो एग्ज़ाम्स थे उनको रोक दिया गया था और वो आहिस्ते आहिस्ते एग्ज़ाम्स हो रहे हैं। जैसे आपने देखा पहले नीट और जेई के एग्ज़ाम्स हुए, और जेई का रिज़ल्ट भी आया, बिट सेट का एग्ज़ाम हुआ, उसका भी स्कोर कार्ड ऑलरेडी आ चुका है। अगर आपने बिट सेट दिया है तो आप साइट पे जाके अपना रिज़ल्ट देख सकते हैं।
ओके। हम्म।
और एडवांस का पाँच अक्टूबर में रिज़ल्ट आ रहा है, वो भी आप आपके लिए ऑल द बेस्ट मैं यहाँ से बोल रहा हूँ। जो जिन बच्चों का सिलेक्शन हो जाए, आगे आप जब काउंसलिंग के लिए आप तैयार हों तो आप अपने क्वेश्चन भेज सकते हैं। और ध्यान रखें, बहुत केयर किया जा रहा है आपके लिए कि सारी काउंसलिंग वर्चुअल काउंसलिंग आपकी होगी। आप घर से बैठ के अपनी काउंसलिंग करा सकते हैं। जब आपको सीट एलोकेट हो जाएगी तो आप फिर एडमिशन भी घर से बैठे ही ऑनलाइन आप करा सकते हैं। तो सारी फैसिलिटीज़ आपको दी जा रही है। तो याद रखें, जैसे रिज़ल्ट आ जाता है आप अपने काउंसलिंग के बारे में आप अटेंटिव हो जाएं। और साथ साथ सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट यूपीएससी सिविल सर्विसेज के बारे में यहाँ जिक्र करना था, क्योंकि इस प्रोग्राम में कोई भी प्रोग्राम ऐसा नहीं गया है जब यूपीएससी सिविल सर्विसेज के बारे में क्वेश्चन नहीं आए हों या हम लोगों ने किसी ना किसी तरीके से उसको हाईलाइट नहीं किया हो।
जी।
यूपीएससी सिविल सर्विसेज का प्रीलिम एग्जामिनेशन चार अक्टूबर में होने जा रहा है। तो जो बच्चे या आज ही है, जी हाँ, तो मैं उन बच्चों को यहाँ से विशेष देना चाहता हूँ।
यानी आज आज का दिन है। हम्म। हम्म।
बहुत सारी दुआएं आपके लिए कि आप कामयाब हों और पेरेंट्स से भी मैं गुजारिश करूँगा कि अपने बच्चों के लिए आप दुआएं करें। तमाम नाजरीन से मैं कहूँगा कि आप भी दुआएं करें उन बच्चों के लिए कि अल्लाह उनको कामयाबी अता करे जो यूपीएससी सिविल सर्विसेज की प्रीलिम एग्जामिनेशन के लिए घर से कदम बाहर निकाल रहे हैं।
बिल्कुल। हम्म। इलाही आमीन। साथ ही साथ और भी जितने एंट्रेंस एग्ज़ाम हैं उन लोगों के लिए भी हमको दुआ करनी चाहिए, क्योंकि कई दुआ के लिए मैसेज आए हैं।
जी हाँ,
कोई नेट की तैयारी कर रहा है तो कोई क्लैट की तैयारी कर रहा है, कई दुआओं के लिए मैसेज आते रहते हैं।
जी हाँ, और दुआएं ज़ाहिर सी बात है इंसान की कामयाबी में बहुत अहम रोल अदा करते हैं। तो ये सब सारी चीज़ें थी। और अभी अनलॉकडाउन के बारे में भी थोड़ा सा जो अपडेट्स आ रहे हैं वो भी मैं बताना चाहूँगा कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट के ऊपर ये बात रखी है कि आप सारी चीज़ों का तज्ज़िया करते हुए, एनालिसिस करते हुए पंद्रह अक्टूबर के बाद अगर आप चाहें तो लिमिटेड यानी रिस्ट्रिक्शन के साथ कुछ एजुकेशनल एक्टिविटीज़ को आप स्टार्ट कर सकते हैं, यानी स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में क्लासेस, ये सब कुछ लिमिटेशंस के साथ, पेरेंट्स के कंसेंट फॉर्म के साथ ये सब चीज़ें स्टार्ट होने जा रही हैं। उम्मीद है कि रिस्ट्रिक्शंस तो होंगी, लेकिन आहिस्ते आहिस्ते ये चीज़ें भी ऑन ट्रैक आ जाएंगी। तो एक अच्छी शुरुआत पंद्रह अक्टूबर के बाद भी होने जा रही है।
हम्म।
उम्मीद करता हूँ कि जो अभी सिचुएशन चल रही है वो जल्दी से जल्दी अच्छी होती जाए, ताकि जितनी एक्टिविटीज़ जो नॉर्मल लाइफ की हैं, जो पहले होती थी, वो वैसी ही होने लगें।
इंशाल्लाह थोड़ा और वक्त लग सकता है लेकिन हालात बेहतर हो जाएंगे। आ, वैसे सर सारे एग्ज़ाम अब शुरू होने लगे हैं, लेकिन एक छोटा सा और सवाल है, क्योंकि जो इंटरव्यू होता था, जो सिलेक्शंस होते थे, वो कैसे पॉसिबल होगा अभी?
देखिए, सारी चीज़ें अभी तो इंटरनेट का ज़माना है और सॉफ्टवेयर और इंटरनेट और आईटी इतना आगे निकल चुकी है कि बहुत सारी चीज़ों को आप चाहें तो घर से भी हैंडल करा सकते हैं। ऑनलाइन बहुत सारी चीज़ें होंगी। और जहाँ तक इंटरव्यू का मसला है, इंटरव्यू तो जब होता है इंटरव्यू रूम में बहुत ज़्यादा लोग नहीं होते हैं, तो रिस्ट्रिक्शन के साथ इन सब सारी चीज़ों को आहिस्ते आहिस्ते बढ़ाया जाएगा।
हम्म।
देखिए दुनिया को तो आगे बढ़ना है।
नहीं, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मुझे मास्टर में एडमिशन लेना है तो वहाँ पे ग्रुप डिस्कशन होता है और मतलब एक पर्सनल इंटरव्यू होता है।
जी। राइट।
चलो पर्सनल इंटरव्यू तो हो गया है, तो क्या इसके लिए कुछ ऑल्टरनेटिव इस्तेमाल किया जा रहा है?
हाँ, नो डाउट। अब देखें, अब रिस्ट्रिक्शन जैसे बहुत सारी जगहों पे आपने देखा होगा कहा जा रहा है कि पचास आदमी या सौ आदमी आप इकट्ठा कर सकते हैं, लेकिन जो सोशल डिस्टेंसिंग है, हाइजीन है, आप मास्क लगाएं और इन सब सारी चीज़ों का आप या जो गाइडलाइन है उसको फॉलो करें, तो गाइडलाइन के तहत चीज़ों को आहिस्ते आहिस्ते शुरू ज़रूर किया जाएगा, क्योंकि अल्टीमेटली दुनिया को आगे तो बढ़ना ही है।
जो गाइडलाइन प्रोवाइड की गई। हम्म।
तो वक्त ज़रूर लग रहा है, परेशानी ज़रूर है, लेकिन आहिस्ते आहिस्ते चीज़ें ऑन ट्रैक आ रही हैं। तो दुआ मैं करता हूँ और आप लोग भी दुआ करें परवरदिगार आलम से कि बहुत जल्दी सारी चीज़ें ऑन ट्रैक आ जाएं।
हम्म। आ, सर जैसा कि जब से लॉकडाउन शुरू हुआ था तब से लेकर अभी तक जो बच्चों को लेकर परेशान होते, कुछ बच्चे तो बहुत रिलैक्स फील कर रहे थे कि चलो ना स्कूल जाना है ना पढ़ाई करना है, लेकिन जो माँ बाप थे जो बहुत ज़्यादा सीरियस होते थे आ, उनकी परेशानी अब धीमे धीमे जो है सॉल्व हो रही है। यानी जिस तरह से ऑनलाइन की क्लास को लेकर परेशान रहते थे या आगे क्या करना है, किस तरह से उनके एग्ज़ाम देने हैं या किस तरह से पढ़ाई करना है, तो आई थिंक माँ बाप के लिए ये एक राहत की खबर है कि आगे चलकर और हालात बेहतर होंगे।
हाँ, और देखें यहाँ पर क्या है कि कॉलेज में यूनिवर्सिटीज़ में जो बच्चे जाते हैं उनकी एज तो बड़ी होती है, वो समझदार होते हैं, उनको मालूम होता है कि क्या गलत और क्या सही। लेकिन जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए थोड़ा सा परेशानी यहाँ ज़रूर है। छोटे बच्चों में सोशल डिस्टेंसिंग कराना बहुत मुश्किल है। तो स्कूल में अभी तो मुझे लगता है कि थोड़ी परेशानी छोटे बच्चों के लिए अभी टाइम लगेगा, लेकिन बड़े बच्चों के लिए कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में मुझे लगता है कि पंद्रह अक्टूबर के बाद कुछ लिमिटेशन, हाँ लिमिटेशन और रिस्ट्रिक्शंस के साथ
अच्छा, पंद्रह अक्टूबर के बाद। मतलब नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ और बैचलर मास्टर ये सब कॉलेज शायद चालू हो जाएं।
और उसके आगे या स्टार्ट हो जाएं।
हम्म।
जैसे कि एक नवंबर से मैं देख रहा था कि बहुत सारे जो कॉलेजेस हैं जिसमें first year, second year, third year की पढ़ाई होती है, या जो टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस हैं या साइंस के जो सब्जेक्ट हैं जिनमें प्रैक्टिकल्स की रिक्वायरमेंट होती है, उनके लिए गाइडलाइन जो है थोड़ा सा जल्दी आने वाली है।
हम्म।
लेकिन बड़े बच्चों के लिए पहले आएगी और उसके बाद जब सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी तो आहिस्ते से छोटे बच्चों के लिए भी शुरू हो जाएगा।
हाँ जी।
क्योंकि आप देखें, महसूस करें साजिद साहब कि बच्चे जब तक आपस में नहीं मिलते हैं उनका डेवलपमेंट नहीं होता है।
हम्म। जी।
बच्चे घर में, घर की चार दीवारी में सैचुरेटेड हैं। अब वो स्कूल जाते थे, स्कूल में खेलना कूदना, अपने एज के बच्चों से मिलना, तो ओब्वियसली ये लाइफ के डेवलपमेंट का एक फ़ेज़ है जो कहीं ना कहीं अभी हम लोग मिस ज़रूर कर रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि जल्दी से जल्दी सिचुएशन ठीक हो और बच्चे अपने एज ग्रुप में जाएं, खेलें कूदें और उनका एक अच्छा डेवलपमेंट हो और उनकी ज़िंदगी जैसे पहले थी वैसे ही दोबारा आ जाए।
चलिए मैं बढ़ता हूँ Career Opportunities in Law की तरफ, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा सवाल करना चाहूँगा कि ये कोरोना की वजह से जो एग्ज़ाम अप्रैल और मई में होते थे वो पोस्टपोन हो गए थे, वो जो अब हो रहे हैं, लेकिन आ, क्या ऐसे आ, ऐसा हो सकता है जो फैब और जैन में होने वाले हैं 2021 में वो भी आगे बढ़ जाएं या वो नहीं बढ़ेंगे?
देखिए, आने वाले वक्त में ये बताया जा रहा है कि नेक्स्ट ईयर दो 2021 का जो सेशन होगा वो सेशन अपने ऑन ट्रैक रहेगा।
हाँ। अच्छा, वो ट्रैक पे रहेगा।
पीछे या पीछे का जो आई मीन बैकलॉग आपका है वो बैकलॉग किसी तरह से एडजस्ट करके उसको दूर किया जाएगा या एग्जामिनेशन का सिलेबस,
अच्छा, यानी ऐसा नहीं होगा कि जैसे अप्रैल मई वाला जो है सितंबर अक्टूबर में आ गया तो जनवरी फैब के जो एग्ज़ाम है वो अप्रैल और मई में चले जाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता।
हाँ वहाँ ऐसा नहीं होगा, अदरवाइज़ ये तो फिर चीज़ें आगे बढ़ती रहेंगी और एक बार की मुसीबत आगे कैरी ऑन होती रहेगी।
हम्म
तो मुझे लगता है कि सिलेबस थोड़ा सा कट करके, लेकिन आने वाले वक्त में जो टाइम ऑफ एग्ज़ामिनेशन है वो वैसे ही होना चाहिए।
हम्म
इसलिए मैं यहाँ से ख़ास तौर से जो बच्चे एलेवन ट्वेल्थ में हैं, अभी जो नाइन्थ टेंथ में हैं, जो बोर्ड्स के बारे में सोच रहे होंगे, आप ये मान के चलेंगे कि आने वाले टाइम में मार्च में ही आपका एग्ज़ाम होने वाला है 2021 में।
हम्म
या जो बच्चे मेडिकल और इंजीनियरिंग में जाने वाले हैं वो भी अपना मान के चलें कि आने वाले 2021 के जो एग्ज़ाम्स होंगे वो तकरीबन तकरीबन अपने टाइम पे ही होंगे। तो आप अपने आप को उसी एतबार से, उसी टाइम के फ्रेम से या अपनी पूरी स्ट्रैटेजी को ऐसा लेके चलें कि जिस तरह से एग्ज़ाम पहले होता था 2021 ऑनवर्ड वैसी ही चीज़ें आगे बढ़ेंगी।
हम्म ओके, बढ़ता हूँ सर Career Opportunities Law के बारे में आज एक बार फिर से हम लोग जान लेते हैं।
जी,
तो पहला तो सवाल जो मैं करना चाहूँगा, बहुत कॉमन सवाल है, अगर हमें लॉयर बनना है तो उसके लिए हमें क्या करना होगा या हमारे अंदर क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए?
लॉ का जो आपका करियर है उसमें दो तीन जो रास्ते थे। पहला रास्ता हम लोगों ने बताया था कि ट्वेल्थ के बाद क्लैट का एंट्रेंस क्वालिफाई करके आप नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी या आईलेट का एग्ज़ामिनेशन क्वालिफाई करके दिल्ली नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी जो दिल्ली में है उसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
हम्म
और इसके अलावा अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का अलग से एंट्रेंस है, बीएचयू का भी अलग से एंट्रेंस है जो बीए एलएलबी का फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम प्रोवाइड करती है। ट्वेल्थ के बाद आप फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम करके एक लॉ आप ग्रेजुएट बन सकते हैं। ध्यान रखें आप कि बीएससी एलएलबी का अगर आपको कोर्स करना है तो उसके लिए आपको ट्वेल्थ साइंस से होना पड़ेगा।
हम्म
बीए एलएलबी या बीबीए एलएलबी के लिए आप आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स तीनों में से किसी से भी अगर आप ट्वेल्थ हो तो आप उस एंट्रेंस को क्वालिफाई करके फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम कर सकते हैं।
कर सकते हैं। ओके।
अब इसके अलावा अगर आपने ट्वेल्थ के बाद क्लैट क्वालिफाई नहीं किया और आपने सिंपल ग्रेजुएट कर लिया तो ग्रेजुएशन के बाद भी बहुत सारी यूनिवर्सिटी जैसे दिल्ली यूनिवर्सिटी में फैकल्टी ऑफ लॉ है, जामिया मिल्लिया इस्लामिया में फैकल्टी ऑफ लॉ है, इस तरह से आपका इलाहाबाद यूनिवर्सिटी है, लखनऊ यूनिवर्सिटी, जितनी बड़ी बड़ी सेंट्रल यूनिवर्सिटी स्टेट की यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पे ग्रेजुएशन के बाद भी एलएलबी में दाखिला आप तीन साल का कोर्स होता है वो ले सकते हैं। उसके लिए मिनिमम आपको ग्रेजुएशन करना पड़ेगा, आइदर साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, तीनों में से किसी से भी, और आप उसके एंट्रेंस को क्वालिफाई करके बीए या बीएससी या बीकॉम के बाद भी आप एलएलबी का कोर्स कर सकते हैं। तो ये दो रास्ते हो गए, ट्वेल्थ के बाद भी आप जा सकते हैं और नहीं होता है तो ग्रेजुएशन के बाद भी।
ओके, एक ग्रेजुएट। ओके सर, आपने रास्ते दो बताए हैं, एक ग्रेजुएशन के बाद हम कर सकते हैं और एक क्लैट के ज़रिए ट्वेल्थ के बाद हम जा सकते हैं।
जी।
लेकिन अब इसके आगे अगर हमें बढ़ना है, एलएलएम करना है या जज बनने के लिए बहुत सारे लोग भी सोच रहे हैं, उसका भी एक सवाल करूंगा, लेकिन अभी इसके आगे क्या करना पड़ेगा फिर?
तो अब हम चलते हैं, जैसे एक सिंपल कोई स्ट्रीम हम ले लेते हैं। सपोज अगर हमने ट्वेल्थ इलेवन ट्वेल्थ साइंस से किया और उसके बाद अब मुझे लगा कि मुझे फिज़िक्स के फील्ड में आगे बढ़ना है या साइंस में ही आगे बढ़ना है, तो ट्वेल्थ के बाद मैंने क्या किया, बीएससी ले लिया और उसमें हमने फिज़िक्स केमिस्ट्री मैथ ले लिया और फिज़िक्स ऑनर्स ले लिया।
जी,
तो जब मैं फर्स्ट ईयर की पढ़ाई करूँगा तो उसमें मैथ्स केमिस्ट्री फिज़िक्स तीनों होंगी, फिज़िक्स का पोर्शन थोड़ा ज़्यादा होगा अगर मैंने फिज़िक्स ऑनर्स लिया है। सेकेंड ईयर में फिज़िक्स और ज़्यादा हो जाएगी, मैथ्स केमिस्ट्री कम हो जाएगी। थर्ड ईयर में डेफिनेटली फिज़िक्स और ज़्यादा हो जाएगी। और उसके बाद जब मैं एमएससी करूँगा तो ओनली मेरे पास जो सब्जेक्ट होगा वो होगा फिज़िक्स। अब यही चीज़ आप इधर लेके आ जाएं। आपने एलएलबी किया, एलएलबी करने के बाद this is I mean graduate course LLB. अब उसके बाद आपको स्पेशलाइजेशन करना है। क्रिमिनल लॉ में आप कर सकते हैं, चाइल्ड लॉ में कर सकते हैं, कॉर्पोरेट लॉ में कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको स्पेशलाइज होना पड़ेगा। लाइक याद करें एमबीबीएस के बाद अगर आपको एमडी करना है तो एमडी आपका हो गया या एमएस हो गया, उसी तरह से यहाँ पे स्पेशलाइजेशन है, यानी फाइन फाइन।
तो स्पेशलाइजेशन, हाँ, मतलब किसी एक फील्ड के लिए आपको आगे बढ़ना पड़ेगा।
तो अब एलएलबी के बाद आप एलएलएम का प्रोग्राम है, ये मास्टर प्रोग्राम है, यानी दो साल का प्रोग्राम है, लाइक एमएससी, एमए, एमकॉम, उसी तरह से लॉ के फील्ड में ये मास्टर प्रोग्राम है, दो साल का कोर्स होगा।
ओके
और एलएलएम करने के लिए आपको मिनिमम एलएलबी होना पड़ेगा वहाँ पे या
ओके, यानी एलएलबी की डिग्री आपके पास हाथ में होगी तो ही आप एलएलएम कर सकते हैं।
फाइन।
ओके,
अब हमने एलएलएम किया, मास्टर्स कर लिया, अब उसके बाद हमारे पास ऑप्शंस है। अगर मैं चाहूँ तो फिर से अपने आप को लॉ की प्रैक्टिस के लिए ले आऊँ, किसी कंपनी के साथ अटैच हो जाऊँ, या और भी बैंक सेक्टर में मैं निकल जाऊँ, या अपना कोई एक सेंटर ओपन करके और लोगों को अपनी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करूं।
तो क्या एलएलएम की डिग्री के बाद हम फॉरेन जॉब कर सकते हैं या कोई और एग्ज़ाम या कहीं रजिस्टर्ड कराने की हमें ज़रूरत पड़ेगी?
एग्जैक्टली, बहुत अच्छा सवाल आपने। देखिए टेक्निकल क्वेश्चन बच्चों के लिए आप पूछ रहे हैं, तो मैं थोड़ा सा इसको आगे बढ़ा के फिर आपके क्वेश्चन पे आ रहा हूँ।
जी,
एलएलएम के बाद फिर आप नेट क्वालिफाई करके अगर आप चाहें तो आप पीएचडी कर सकते हैं, और आफ्टर पीएचडी आप किसी भी लॉ यूनिवर्सिटी में, लॉ के कॉलेज में आप as a lecturer and professor अपने आप को अपॉइंट करा सकते हैं। तो एक रास्ता आपका एलएलएम करने के बाद ये आता है।
ओके, ग्रेट।
अब बात आती है कि प्रैक्टिस मुझे कैसे करना है। देखिए क्या होता है कि जैसे आपने एलएलबी किया, यानी ट्वेल्थ के बाद फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम लेके कर लिया, या बीएससी बीकॉम बीए के बाद आपने दो साल का एलएलबी तीन साल का कर लिया। अब एलएलबी करने के बाद बार काउंसिल ऑफ इंडिया एक रजिस्टर्ड बॉडी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, आपको अपने आप को बार काउंसिल ऑफ इंडिया में रजिस्टर्ड कराना पड़ेगा।
Okay,
बार काउंसिल ऑफ इंडिया एक छोटा आपका टेस्ट लेगी, टेस्ट के बाद आपका इंटरव्यू, और उसके बाद बार काउंसिल ऑफ इंडिया आपको यानी एक रजिस्ट्रेशन नंबर प्रोवाइड करेगी, और उस रजिस्ट्रेशन नंबर के बेस पे जितने भी लॉ की एक्टिविटीज़ हैं, यानी आप चाहें तो अपने आप को किसी भी कोर्ट में एज ए एडवोकेट आप जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपने या और अपने रास्ते को आगे
कर सकते हैं। यानी यहाँ से वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट मिल जाएगा कि रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा, उसके बाद आप इंडिया के किसी भी पार्ट में जाकर आप कर सकते हैं वकालत।
रजिस्ट्रेशन नंबर आपको जी जी राइट, कहीं भी कहीं भी आप कर सकते हैं
ओके, ऐसा स्टेट वाइज नहीं है कि आपको ये स्टेट में अगर अपना करियर बनाना है तो स्टेट पे जाके रजिस्टर कराना पड़ेगा, ऐसा कुछ है?
जी। देखिए बार काउंसिल स्टेट की भी अलग होती है और जाहिर सी बात है, लेकिन अगर आप बार काउंसिल ऑफ इंडिया की बात कर रहे हैं, जब भी आप करेंगे तो सेंट्रलाइज तो अल्टीमेटली वो चीज़ होगी ही होगी।
हम्म,
तो बार काउंसिल ऑफ इंडिया से आप रजिस्टर्ड करेंगे, उनका एक छोटा टेस्ट होगा और एक इंटरव्यू लेते हैं वो, और उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा।
टेस्ट कैसा होगा वो मैं जानना चाह रहा हूँ सर।
वो तो लॉ के ही ऊपर जो आपने लॉ किया है उसी का टेस्ट होगा, लॉ के ऊपर ही सारे बेस्ड क्वेश्चन होंगे और कोई बहुत ज़्यादा या ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स नहीं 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 कुछ नहीं है।
हाँ, मतलब बहुत स्मॉल टेस्ट है, ऐसा कोई बड़े बड़ा बड़ी बात नहीं है, टेंशन की बात नहीं है। ओके।
लेकिन आप एक बात बताएं, जैसे देखें आप बीएड करने के बाद भी साजिद साहब, हम लोग बात कर रहे हैं कि अगर आपको बीएड करने के बाद डायरेक्टली जॉब नहीं है, आपको सीटेट वहाँ भी देना पड़ता है, आपको प्रूव करना पड़ता है कि आपने जो बीए किया बीएड किया है तो सही मानों में क्या आपके अंदर क्वालिटी ऐसी है कि नहीं कि आप टीचिंग करने की पोजीशन में। देखिए एक डाटा मैं देख रहा था, बड़ा कभी कभी कोई डाटा इस तरह का सामने आ जाता है जिसको देखने के बाद बड़ी परेशानी भी होती है। सर्वे मैं देख रहा था उसमें कि बार काउंसिल ऑफ इंडिया में जितने लोग रजिस्टर्ड होते हैं, जब सर्वे किया गया तो बहुत कम ही लोगों को ऐसा पाया गया जिनके अंदर potential up to the mark है।
हम्म
यानी ये चीज़ें तो हैं कि कोई ना कोई ऐसी बॉडी होनी चाहिए जो आपकी लियाकत को भी जज कर ले, अगर आपने कोई डिग्री किया है तो उसके बाद आप आगे जाने के लायक हैं या नहीं है।
हम्म
तो सीटेट जैसे बीएड के बाद है, एग्जैक्टली वैसी बार काउंसिल ऑफ इंडिया का रजिस्ट्रेशन है कहीं भी प्रैक्टिस करने के लिए, विदाउट उसके आप प्रैक्टिस नहीं कर सकते, तो ये आपको ध्यान रखना है।
ओके, ध्यान रखना है। अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि अगर हमें एक लॉयर बनना है, एडवोकेट बनना है, तो उसके लिए हमें क्या पढ़ाई करनी पड़ेगी। लेकिन अब ये भी क्लियर कर लेते हैं सर कि अगर हम कर लेते हैं B L L B, B L L B कर लेते हैं, एल एल बी कर लेते हैं, एल एल बी कर लेते हैं, एल एल एम कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद आपने तो एक ऑप्शन बताया कि नेट क्वालिफाई करके आप प्रोफेसर की जॉब कर लें, लेकिन अदर ऑप्शन अगर कहाँ कहाँ काम करना है या क्या क्या ऑप्शन हमारे पास हैं सामने, तो वो अगर आप बता दें तो बहुत, बहुत अच्छा रहेगा।
जी। तो सबसे बेहतरीन अगर मैं पोस्ट कहूँ तो जज, जज के बारे में मैं बताता हूँ और कुछ और भी बड़े नए नए फील्ड जो निकल के आ रहे हैं।
ओके।
देखें मीडिया जो है, आप देखें टेलीविज़न वगैरह देखें तो बहुत सारे लीगल जो इश्यूज़ होते हैं उन पे जो एक्सपर्ट उनके पास जो होते हैं उनका ही बैकग्राउंड लॉ से होता है। तो लॉ लॉ जी हाँ, तो लॉ करके भी आप बेहतरीन मीडिया हाउस आप मीडिया ज्वाइन कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, अक्सर हम लोग न्यूज़ में देखते हैं पैनलिस्ट को। हाँ।
तो ये भी एक नया ऑप्शन निकल के आने लगा है।
हम्म।
बहुत सारी कंपनी टैक्सेशन के लिए भी सीए तो होते ही हैं, इसके अलावा लॉयर भी अपॉइंट करती है। लीगल जितने राइट्स होते हैं उनको भी हैंडल करने के लिए बहुत सारी कंपनी जो है वो लीगल एडवाइज़र के तौर पे एक लॉ प्रोफेशनल को अपॉइंट करती है। बैंक में आप देखें, आपको याद होगा बहुत सारे, जी अब देखें बैंक में क्या होता है, जैसे आपने लोन के लिए कहीं पे हाउसिंग लोन के लिए जब आपने अप्लाई किया तो दो लोग होते हैं जिनकी रिपोर्ट बैंक सबमिट करके आपको लोन देती है।
बैंक में क्या काम है लॉयर का?
एक होता है लीगल एडवाइज़र और एक इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का आदमी होता है जो कंस्ट्रक्शन के बारे में सारी बिल्डिंग के स्ट्रेंथ क्या क्या चीज़ें हैं उसके बारे में रिपोर्ट पेश करता है। तो वहाँ पे एक लीगल एडवाइज़र की भी ज़रूरत होती है जो लीगल रिपोर्ट तैयार करता है पूरे कागजात और सारी चीज़ों को देखते हुए। तो लीगल एडवाइज़र के तौर पर भी आप बैंक में अपने आप को अटैच कर सकते हैं। याद करें हम लोगों ने
गवर्नमेंट बैंक हो और साथ ही साथ जो है ओके मल्टीनेशनल बैंक हो, उसमें भी।
मल्टीनेशनल भी हो, हम लोगों ने बैंक में याद करें या बताया था बैंक पीओ के अलावा एक SO special officer in bank, तो उसमें आप की के लिए वैकेंसी क्रिएट हो सकती है।
हम्म। हम्म।
और लेक्चरर के बारे में जैसे मैंने बताया ही है, ये सब भी आपके पास रास्ते हैं। तो सबसे पहले मैं जज के बारे में आपको बताना चाहता हूँ।
हम्म।
सबसे बड़े, जी सबसे बड़े पोस्ट से मैं आपकी शुरुआत कर रहा हूँ।
कि जज कैसे बनते हैं? ओके, बहुत रिस्पेक्टफुल पोस्ट है ये।
या ऑफ कोर्स अब आ जाएं, आज हमने जैसे बताया उन बच्चों के लिए जो यूपीएससी सिविल सर्विसेज के प्रीलिम के लिए घर से बाहर निकले हैं, फिर से उनके लिए ऑल द बेस्ट, बहुत सारी दुआएं आपके लिए कि आप कामयाब हो। तो यूपीएससी सिविल सर्विसेज में जाने के लिए जब आपको आईएएस बनना है, आईपीएस बनना है या आईआरएस बनना है, इस तरह के सारे पोस्ट आपको लेने हैं, तो आपको मिनिमम ग्रेजुएट होना और उसके बाद यूपीएससी सिविल सर्विसेज का एग्जामिनेशन होता है। उसी तरह से यूपीएससी जब आप लॉ ग्रेजुएट हो जाएंगे यानी एलएलबी की डिग्री आपके पास आ जाएगी, तो यूपीएससी जे यानी जुडिशरी सर्विसेज के लिए यूपीएससी एक एग्जामिनेशन कंडक्ट करती है।
हम्म। हम्म।
UPSC Union Public Service Commission, civil services for obviously IAS, IPS and IFS and all, और उसी तरह से यूपीएससी जे जुडिशरी का एक एग्जामिनेशन ये है।
अच्छा।
उस एग्जामिनेशन को आपको फेस करना होगा और जाहिर सी बात है कि जज की पोस्ट कम होती है तो एग्जामिनेशन का अपने आप में एक लेवल है, आपको बहुत अच्छे तरह से अपने आप को प्रिपेयर करना है और उस एग्जामिनेशन को क्वालिफाई करने के बाद आप कहीं भी, चाहे वो लोअर कोर्ट हो हायर कोर्ट हो, इसमें आप जज के तौर पे अपॉइंट हो सकते हैं। और जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस होता जाएगा आप इस फील्ड में आगे बढ़ते जाएंगे। ध्यान रखें दो तीन प्रोफेशन ऐसे हैं कि जैसे जैसे टाइम बीतता है वैसे वैसे आप आगे प्रमोट होते हैं, क्योंकि आपकी जानकारी उस फील्ड में बढ़ती जाती है। जैसे मेडिकल प्रोफेशन, अगर आप एक डॉक्टर बन गए तो जैसे जैसे टाइम आगे बढ़ेगा आपके पास एक्सपीरियंस आता जाएगा और आपकी डिमांड मार्केट में बढ़ती जाएगी। लॉ में भी यही है, जब आप ज्वाइन करते हैं शुरू में और जैसे जैसे आपकी ज़िंदगी आगे बढ़ती है आपकी जानकारी ज़्यादा होती जाती है और आपका प्रमोशन होता जाता है, और लोअर कोर्ट से आप फिर पहुंचते हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, उसके बाद फिर आप पहुंचते हैं हाई कोर्ट और वहां से आप पहुंचते हैं सुप्रीम कोर्ट।
हम्म।
तो जज बनने के लिए लॉ ग्रेजुएट होना है आपको।
हम्म।
लॉ ग्रेजुएट होने के बाद से जुडिशरी सर्विसेज का यूपीएससी एग्जामिनेशन कंडक्ट करेगी, उस एग्जामिनेशन को फेस करना है।
ओके, एक छोटा सा कन्फ्यूजन है जो मैं अक्सर सुनते रहता हूँ और देखता भी हूँ। सुप्रीम कोर्ट का वकील और एक हाई कोर्ट का वकील, ये दोनों के लिए एक ही डिग्री है या उसके लिए कुछ अगर सुप्रीम कोर्ट जाकर प्रैक्टिस करना है तो उसके लिए या कुछ और डिग्री की ज़रूरत है?
देखिए, लॉ में आपको एलएलबी सिंपल होना है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड कॉलेज या रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, और उसके बाद बार काउंसिल ऑफ इंडिया में आपका रजिस्ट्रेशन होना है।
हाँ।
ये बेसिक क्राइटेरिया है किसी कहीं पर भी प्रैक्टिस।
उसके बाद हम कहीं पे भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे वो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो या जो है हाई कोर्ट हो।
एग्जैक्टली राइट। अब इससे आप अंदाज़ा करें, ऐसे मैं कोरिलेट कर रहा हूं साजिद साहब कि अगर आपने एमबीबीएस कर लिया तो आप चाहें तो घर में अपना क्लिनिक खोल लें, चाहे तो शहर में या किसी प्राइवेट हॉस्पिटल के साथ अटैच हो जाएं या गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आप चले जाएं।
ओके। हम्म। जी, बहुत खूब।
तो जो बेसिक रिक्वायरमेंट थी वो थी एमबीबीएस की डिग्री।
हाँ, ओके।
एग्जैक्टली यहाँ पर भी आपको लॉ की प्रैक्टिस करना है तो दो चीज़ें, पहले आपको लॉ ग्रेजुएट होना है और उसके बाद बार काउंसिल ऑफ इंडिया का रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास होना चाहिए। इन दोनों के साथ आप कहीं भी प्रैक्टिस कर सकते हैं।
आ, सर मैं चाहता हूँ कि आप टेलीविज़न स्क्रीन पर बताएं कि कौन-कौन सा वर्किंग एरिया है हमारा अगर हम एलएलबी या एलएलएम कर लेते हैं।
पिछले सवालात को देखते हुए आपने इस सवाल को रखा है, क्योंकि बच्चे ने एक पिछले प्रोग्राम में सवाल किया था कि कॉमर्स से हम क्या कर सकते हैं।
हम्म।
तो लिमिटेशन जब माइंड में होती है तो किसी सब्जेक्ट के बारे में आप बहुत कम सोच पाते हैं और उसके फील्ड को आप अंदाज़ नहीं कर पाते हैं। तो लॉ जैसे प्रोग्राम में प्रोमो में आपने बताया कि लोगों ने ये सोच लिया था कि काला कोट पहनो और कोर्ट पहुंच जाओ, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे दीगर फील्ड्स हैं जहां पे आप लॉ करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ा सकते हैं।
हाँ।
तो मैं स्क्रीन पे कुछ फील्ड, बहुत सारे नहीं, कुछ देखें, अभी मैं फील्ड आपके सामने शो कर रहा हूँ जहां लॉ करने के बाद आप अपना करियर बना सकते हैं और एक बेहतरीन सैलरी और विद एक बेहतरीन समाज में इज्जत के साथ अपनी ज़िंदगी आगे बढ़ा सकते हैं।
ओके,
तो स्क्रीन पे मैं वो सारे फील्ड आपको शो करता हूँ।
thank you.
Fields of specialisation आप देखें, पहला क्रिमिनल लॉयर आप बन सकते हैं जिसमें सीआरपीसी आईपीसी एक्ट के तहत आप अपनी प्रैक्टिस आगे बढ़ा सकते हैं। इसके बाद सिविल लिटिगेशन लॉयर आप बन सकते हैं, इसमें सिविल लॉज या टैक्सेशन लॉ या एक्साइज पे आप उस फील्ड में आप काम कर सकते हैं।
इसके बाद लीगल एनालिस्ट आप बन सकते हैं और इससे कॉरपोरेट फॉर्म्स या लॉ फॉर्म्स में आप अपना प्रोफेशन ऑप्ट कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ा सकते हैं। कंपनी एक्ट में भी आप इसके तहत काम कर सकते हैं। इसके बाद डॉक्यूमेंट एंड ड्राफ्टिंग लॉयर के तौर पे भी आप अपने करियर को आगे बढ़ा सकते हैं। डॉक्यूमेंटेशन करना और उस फील्ड में आप आगे बढ़ सकते हैं। और हम लोगों ने थोड़ी देर पहले जैसे बताया, लीगल जर्नलिस्ट के तौर पे भी आप आ सकते हैं, यानी आप क्राइम के जितने सारे केसेस हो रहे हैं उसके बारे में आप अपना एडवाइस मीडिया पे आके दे सकते हैं। इसके बाद लीगल एडवाइज़र के तौर पे आप किसी फर्म में आप जा सकते हैं या अपनी कंसल्टेंसी आप ओपन कर सकते हैं जो कॉरपोरेट फर्म के साथ अटैच होके आगे बढ़ सकती है। इसके अलावा गवर्नमेंट लॉयर्स आप बन सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट के बहुत सारे केसेस होते हैं। जैसे कोई भी पब्लिक अगर गवर्नमेंट पे कोई केस करती है या आप किसी लॉ के ख़िलाफ़ अगर वो कोई केस डालती है या गवर्नमेंट की तरफ से आप कोर्ट में प्लीड कर सकते हैं। और इसके अलावा जो हम लोगों ने बात की वो जज का है और एक सॉलिसिटर भी आप सॉलिसिटर के फील्ड में भी अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं।
सर बहुत शुक्रिया टीवी पे इंफॉर्मेशन देने के लिए। आप लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं और सारी इन्फॉर्मेशन आप हमारे व्यूवर्स को पहुंचा रहे हैं। लेकिन जो आपने अभी एक बताया सॉलिसिटर, इससे पहले भी हमने जिक्र किया था, हम जानना चाहते हैं कि एक एडवोकेट और सॉलिसिटर में आ, क्या फ़र्क है?
देखिए, आप अब फिर बच्चों को बता रहा हूँ, जैसे आपको सीए बनना है तो सीए बनने में क्या होता है, किसी एक सीए के अंडर में आपको प्रैक्टिस करना होता है।
हम्म। हम्म।
इसी तरह से सॉलिसिटर बनने के लिए आप पहले एलएलबी की डिग्री करेंगे, उसके बाद किसी सॉलिसिटर जो कि एक्सपीरियंसड होगा उसके साथ तीन साल आप वर्क करके एक एक्सपीरियंस लेंगे।
क्लर्कशिप करना पड़ेगा।
हाँ, या और उसके अलावा एक लॉ की बॉडी होगी जो बॉम्बे से ही रजिस्टर्ड है, उसके अंडर एक टेस्ट आपको क्वालिफाई करना होगा।
हम्म।
जब आप वो टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे देन उसके बाद एक सॉलिसिटर का पोस्ट आप एक्वायर कर सकते हैं। तो ये भी एक बेहतरीन फील्ड आपके लिए निकल के आएगी। और न्यूज़ में आप सुनते होंगे कि सुप्रीम कोर्ट में गवर्नमेंट की बहुत सारी चीज़ों को रिप्रेजेंट करने के लिए एक सॉलिसिटर की ज़रूरत होती है। तो सॉलिसिटर के फील्ड में सबसे बड़ी जो पोस्ट होती है दैट इज़ सॉलिसिटर जनरल, जो कि मैक्सिमम जो सेंट्रल गवर्नमेंट के केसेस होते हैं उनको सुप्रीम कोर्ट में वो जाके फेस करते हैं, उसके लिए प्लीड करते हैं।
ओके। ओके।
तो ये सब सारे रास्ते हैं आपके लिए। और जज के बारे में हम लोगों ने बताया। तो जो बच्चे अभी नाइन टेंथ में हैं, अगर आपको लॉ की तरफ जाना है तो ट्वेल्थ के बाद ही क्लैट आपको फेस करना है। और क्लैट का एक बार फिर से मैं सिलेबस आपको बता दूं, टेंथ तक की आपके पास मैथ साइंस होगी, करंट अफेयर्स होगा आपका, जनरल नॉलेज होगा आपका, इंग्लिश होगी आपकी, एंड लीगल आपका जो एक चैप्टर है Indian constitution and law and act पे, उस पर बेस्ड क्वेश्चन होंगे। अच्छी तैयारी कीजिए, टेस्ट बहुत मुश्किल नहीं होता है। मुझे लगता है कि अगर आपको करियर बनाना है तो पहले सोचिए और उसके लिए मेहनत कीजिए आप।
हम्म। यानी मुश्किल नहीं है वकील बनना, एक अच्छा एडवोकेट बनना मुश्किल नहीं है।
एकदम मुश्किल नहीं है।
चलिए। हम्म।
और देखें, जैसे पहले दिन बात की थी, कौन बनेगा वकील, जिसके अंदर लिटरेचर पे जिसको कमांड होगा, प्रेजेंटेशन जिसकी अच्छी होगी, और जो अपनी बात को मनवाने की कैपेसिटी रखता होगा, किसी चीज़ पे बहस करने की लियाकत रखता होगा, ये सब चीज़ें अपने अंदर डेवलप करें, डिबेट करने की कोशिश करें किसी मुद्दे पे आप।
हम्म। जी। ओके ऑल राइट सर, बहुत बहुत शुक्रिया इन्फॉर्मेशन देने के लिए। अब मैं बढ़ता हूँ व्यूवर्स के सवाल की तरफ। पहला सवाल जो करना चाहूँगा, कॉरपोरेट में जॉब करना चाहता हूँ, उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? मैंने एलएलबी किया है।
देखिए, बेसिक जो रिक्वायरमेंट है वो तो एलएलबी ही है और बहुत सारे कंपनीज अभी थोड़ा सा कोविड की वजह से जॉब में थोड़ा स्लाइट जो वैकेंसीज है उनके आने में सैचुरेशन है थोड़ा, लेकिन आने वाले टाइम में जल्दी से ये सब सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी।
हाँ। हम्म।
तो एलएलबी आप हैं, ऑब्वियसली इसके थ्रू आप बढ़ सकते हैं, लेकिन जब तक आपको जॉब नहीं मिलती है, मैं यहाँ पे एक आपको एडवाइस दूंगा, या तो आप एलएलएम आप कर लें, एक तो स्पेशलाइजेशन की तरफ आप बढ़ जाएंगे, और नहीं होता है तो फिर आप M B A in H R या M B A in finance भी आप कर लें।
हम्म। ओके।
तो लॉ के साथ एमबीए का कम्बिनेशन बहुत बेहतरीन कम्बिनेशन माना जाता है।
हम्म।
अगर आपको एलएलबी करने के बाद किसी कॉर्पोरेट फॉर्म में जॉब मिल जाती है और आप शुरू कर लेते हैं, तो वहाँ पे जॉब के दौरान भी अगर आप चाहें तो एमबीए फाइनेंस या एमबीए एचआर कर लें आप, तो आपकी सैलरी भी इंक्रीज़ हो जाएगी और आपकी पोस्ट भी इंक्रीज़ हो जाएगी। तो बेस्ट कम्बिनेशन ये होगा।
ओके, बहुत शुक्रिया। बढ़ता हूँ अगले सवाल की तरफ। सर, अभी अ, मैंने एलएलबी किया है, अब मुझे एलएलएम के अलावा दूसरा ऑप्शन आप क्या, क्या बताना चाहेंगे?
देखिए, एलएलएम आई मीन स्पेशलाइजेशन की तरफ अगर आपको मूव नहीं करना है तो एक तो हम लोगों ने आज ही बात किया है कि जुडिशरी सर्विसेज का, यूपीएससी का आप एग्ज़ाम फेस कर लें, जज के लिए आप ट्राई कर लें, या सॉलिसिटर के बारे में हम लोगों ने बताया उस तरफ आप निकल जाएं, और नहीं तो इसके अलावा एमबीए का ऑप्शन बेहतरीन एक ऑप्शन हो सकता है आपके लिए।
ओके सर, एलएलएम के लिए भी कोई एंट्रेंस एग्जाम है?
और यूपीएससी सिविल हाँ डेफिनेटली, जैसे आप किसी भी इंस्टीट्यूशन में जाएंगे साजिद साहब, अब क्या होता है कि सीट्स कम होती हैं और आस्पिरेंट ज़्यादा होते हैं।
हम्म।
जहाँ भी ऐसा होगा जहाँ सीट्स कम होगी आस्पिरेंट ज़्यादा होंगे। दो क्राइटेरिया में से कोई एक क्राइटेरिया होगा, या तो मार्क्स का क्राइटेरिया होगा या एंट्रेंस एग्जामिनेशन। जो जितने fame university national national universities हैं, बड़ी यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पे एंट्रेंस का सहारा होता है, अदरवाइज़ कुछ जगहों पे मार्क्स भी है। तो आप एलएलएम ऐसे ट्राई कर सकते हैं। अदरवाइज़ हम लोगों ने एमबीए के बारे में जैसे आपको गाइडलाइन दी। और एक चीज़ और मैं यहाँ पे आपको कहना चाह रहा हूँ, अगर आप चाहें तो यूपीएससी सिविल सर्विसेज भी आप ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि आप एक लॉ ग्रेजुएट, एक ग्रेजुएट भी हो चुके हैं, तो यूपीएससी सिविल सर्विसेज भी आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है।
ओके सर, अगला सवाल है कि मैं कॉमर्स का स्टूडेंट हूँ, which course is best for me और फॉर बेस्ट फ्यूचर कॉमर्स लाइन में?
अब कॉमर्स में किस क्लास के आप स्टूडेंट हैं ये मेंशन नहीं किया आपने।
हम्म।
आप ट्वेल्थ में हैं या ग्रेजुएशन आपकी पूरी हो चुकी है? आपके लिए एक तो सी ए, सी एस और आई सी डब्ल्यू ए जिसको सी एम ए कहते हैं, ये तो तीन कोर्सेज मैक्सिमम कॉमर्स के ग्रेजुएट करते ही हैं। एम बी ए भी आपके लिए एक ऑप्शन हो सकता है। लॉ की तरफ भी अगर आप चाहें तो भी आप निकल सकते हैं। तो ये सब सारे ऑप्शंस आपके लिए हैं, आप देखें। लेकिन अगली बार मैं फिर से आपसे यहाँ से गुजारिश करूँगा, आपने लिखा है कि आप कॉमर्स से हैं, किस क्लास में हैं इसको आप डिटेल करें ताकि मुझे आगे बताने में आसानी हो।
हम्म। सर ने ये कहा कि किस क्लास में हैं तो आप बता दें, और सबके लिए यही है, लेकिन आ, कुछ लोग हैं जो नाम नहीं लिखते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जब भी आप अपने सवाल भेज रहे हों Kamyabi ke Raste के लिए तो आपको नाम लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ये एक अच्छी चीज़ है। और साथ ही साथ स्टेट और डिस्ट्रिक्ट भी बता दें तो सर को और आसानी रहेगी कि आपके स्टेट में आपके लिए क्या अच्छा है और क्या करियर ऑप्शन और बेस्ट आप चूज़ कर सकते हैं। तो शायद बहुत आसानी होगी, क्योंकि नाम छुपाने जैसी कोई बात नहीं।
अब देखिए जी
अगर आपको नाम नहीं बताना है तो आप लिख सकते हैं मैसेज में भी कि आपका नाम नहीं डिस्प्ले किया जाए, लेकिन जगह बताएं तो शायद थोड़ा आसानी हो जाएगी,
आसानी होगी जी। अब देखें, बहुत अच्छी बात साजिद साहब ने रखी है, मैं बच्चों से मैं कहना चाह रहा हूँ। देखिए जी
क्योंकि उसमें मज़ा भी नहीं आता है सर अगर लोग अपने मतलब सिर्फ एक वो पूरा क्वेश्चंस भी नहीं लिखते, थोड़ा क्वेश्चन लिख के छोड़ देते हैं।
जी अब देखें, जैसे मेडिकल के एग्जामिनेशन के बाद जो एमबीबीएस की सीट्स होती हैं तो हर स्टेट में अलग अलग मामला है। कहीं पे मेडिकल कॉलेज ज़्यादा है तो वहाँ ज़्यादा सीट्स हैं, कहीं मेडिकल कॉलेज कम है तो वहाँ कम सीट्स है। जहाँ मेडिकल कॉलेज कम है, कम सीट्स है, वहाँ कट ऑफ ज़्यादा जाती है। जहाँ मेडिकल कॉलेज ज़्यादा ज़्यादा है वहाँ स्टेट रैंक पे कट ऑफ थोड़ी सी कम जाती है।
जी।
तो अब किसी ने कहा कि मैंने एमबीबीएस करना है और मेरा नीट में ये स्कोर है, उसने स्टेट मेंशन नहीं किया, तो अब मैं यहाँ से कैसे बता पाऊँगा कि उतने स्कोर में आपको कहाँ क्या मिल सकता है क्या नहीं मिल सकता है।
हाँ, क्या मिल सकता है। हम्म,
तो अपना लोकेशन ज़रूर आप मेंशन करें, इससे मुझे जवाब देने में बड़ी आसानी होगी।
बढ़ता हूँ अगले सवाल की तरफ। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम।
अस्सलाम।
इसके साथ साथ अल्लाह आप दोनों को तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, इलाही आमीन।
आमीन आमीन
बहुत शुक्रिया आपकी दुआओं के लिए और ख़ास करके अल्लाह हमेशा Channel WIN पर अपनी रहमत बनाए रखे, हमेशा आप लोगों को कामयाबी मिलती रहे।
आमीन आमीन।
बहुत शुक्रिया आपके इस मोहब्बत और दुआओं का। आ, बढ़ता हूँ सवाल की तरफ। सर इन्होंने लिखा है कि सर मैं ये जानना चाहती हूँ कि आखिर नेट पॉलिटिकल साइंस का एडमिट कार्ड कब रिलीज़ होगा। दूसरी बात इन्होंने लिखा है कि सर इग्नू से PhD political science entrance exam यानी फोर्थ अक्टूबर को है, यानी आज के दिन है। सो प्लीज़ आप बता दें कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा, मुझे कन्फ्यूजन हो रही है कि कैसे मैं नेट की पूरी, क्योंकि सर मैंने नेट की पूरी तैयारी कर रखी है, तो थोड़ा सा कन्फ्यूजन है सर। अभी एग्ज़ाम देने जा रही हैं तो आप इन्हें बता दें, शायद हम लोग थोड़ा लेट हो गए हैं, उसके लिए माफ़ी चाहते हैं।
या आ, बस इतना ही मैं कहना चाहूँगा। एक तो आपने इतनी सारी दुआएं की हैं और जाहिर सी बात है कि दुआ जो करता है उसके लिए भी सामने वाले का ज़िम्मा बनता है या उसका फ़र्ज़ बनता है एकदम।
सर आज इनके लिए भी दुआ करेंगे जो व्यूवर्स देख रहे हैं, ये एग्ज़ाम देने जा रही हैं तो कामयाबी इन्हें मिले,
और हम दोनों ही दुआ करते हैं आपके लिए और आपके लिए तमाम नाज़रीन से यहाँ से मैं गुजारिश करता हूँ कि आपके लिए दुआएं हों कि आप कामयाब हों।
इलाही आमीन।
देखिए एग्ज़ामिनेशन नेट का जहाँ तक आपने सवाल रखा है, एग्ज़ामिनेशन का पैटर्न ऑलमोस्ट सब जगह पे एक ही जैसा तकरीबन तकरीबन होता है। स्लाइट थोड़ा मोड़ा डिफरेंस होगा, नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस में डिफरेंस होगा, क्वेश्चन के आने के पैटर्न में डिफरेंस होगा, अदरवाइज़ कंटेंट जो होगा वो ऑलमोस्ट सेम होगा। तो बहुत सारी बातें, क्योंकि अभी आप एग्जामिनेशन के लिए कदम बाहर निकाल रही होंगी, करने का नहीं है। बस एक ही चीज़ कहूँगा कि इंशाअल्लाह आप ज़रूर कामयाब होंगी।
हम्म
एकदम हिम्मत के साथ आप जाएं और बहुत कूल माइंड होके और रिलैक्स होके एग्जामिनेशन देने की कोशिश करें।
क्योंकि ये चाहती हैं कि ये नेट क्वालिफाइड कर लें और एक पीएचडी कर लें और नाम रोशन करें। ख़ास करके इनकी जो तमन्ना है वो ये है कि इनके माँ बाप का भी नाम रोशन हो।
यही ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए सबसे बड़ा अहम जो चीज़ है वो यही है कि हमारी वजह से दूसरों का नाम रोशन हो, दूसरों को इज्जत मिले, इससे बड़ी सोच और क्या हो सकती है। तो बड़ी नेक सोच के साथ आप आगे बढ़ रही हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, इंशाल्लाह आपका ये अटैम्प्ट एक कामयाब अटैम्प्ट होगा।
सर मैं अगला सवाल जो है रुपेश कुमार का है। ये कह रहे हैं कि 2018 में मैंने ट्वेल्थ पास किया था और अब 2021 में क्या मैं नेस्ट एन ई एस टी के लिए एलिजिबल हूँ या नहीं, प्लीज़ बताएं।
आ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और एन ई एस टी के थ्रू फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है बी एस एम एस का। बात आपने एन ई एस टी की की है। एन ई एस टी से दो कॉलेज में आपको दाखिला मिल सकता है, C E B S Mumbai, NISER Bhubaneswar, department of atomic energy से ये दोनों कॉलेज एफिलिएटेड हैं। फाइव ईयर का इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है B S M S in the field of physics, chemistry, math and biological science. इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ट्वेल्थ साइंस से हो आप, सिक्सटी परसेंट आपका एग्रीगेट होना चाहिए ट्वेल्थ में, एज वेल एज अगर आपको दो हज़ार बीस का एग्जामिनेशन फेस करना है तो आपको ट्वेल्थ दो हज़ार अट्ठारह से पहले पास नहीं होना चाहिए, यानी दो हज़ार अठारह या उन्नीस या बीस में आप अपीयर होने चाहिए, तभी आप एग्जामिनेशन दे सकते हैं। अगर दो हज़ार अट्ठारह के पहले अगर आपने एग्ज़ाम पास किया होगा तो दो हज़ार बीस का एग्जामिनेशन आप फेस नहीं कर सकते। अब अगर मान लिया दो हज़ार इक्कीस में आपको नेक्स्ट का एग्ज़ाम फेस करना है तो आपको ट्वेल्थ या तो दो हज़ार उन्नीस या दो हज़ार बीस या दो हज़ार इक्कीस में अपीयर होना चाहिए,
ओके, यानी तीन साल से ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए।
ओके
एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, जो इस साल बच्चे एग्जामिनेशन दे रहे हैं उनका डेट ऑफ बर्थ एक अगस्त दो हज़ार से पहले नहीं होना चाहिए, यानी बीस साल से ज़्यादा आपकी उम्र भी नहीं होनी चाहिए। तो आप देख लेंगे जिस साल आपको एग्जामिनेशन देना है उससे दो साल कबल तक आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए, या आई मीन जैसे दो हज़ार इक्कीस में देना है तो या दो हज़ार बीस में या, या दो हज़ार उन्नीस में आपको ट्वेल्थ पास हो जाना चाहिए, सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए और आपकी एज एक अगस्त को उस साल बीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
ओके सर, मैं बढ़ता हूँ अगले सवाल की तरफ। सैयद मुजीब रज़ा निहाल ने अपना रिज़ल्ट भेजा है। इनका जो है थ्री नाइन्टी मार्क्स आया है, थ्री नाइन ज़ीरो। अब ये चाहते हैं कि इनका इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन हो जाए। हैदराबाद के लिए इन्होंने कुछ कॉलेज के नाम भी भेजे हैं, C M R, C E T, C V C S R, V N R, S R I Hindi, Hyderabad के कुछ गुरु नानक कॉलेज, ये चार पांच नाम भेजे हैं। तो ये जानना चाहते हैं कि बेस्ट कॉलेज कौन सा रहेगा अगर ये हैदराबाद की तरफ मूव करते हैं इंजीनियरिंग के लिए।
देखिए, जहाँ तक इंजीनियरिंग के सिलसिले में, ओके फ़ाइन।
ये मुंबई में रहते हैं सर। जी।
और हैदराबाद में जहाँ तक आपने पूछा है बेस्ट इंजीनियरिंग कॉलेज, तो हैदराबाद में सबसे अच्छा ट्रिपल I T Hyderabad and then I I T Hyderabad है, लेकिन उसके लिए मेंस और प्लस एडवांस का स्कोर आपको चाहिए। अब जहाँ तक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन की बात आपने की है, तो जो भी कॉलेज जिसका एफिलिएशन पंद्रह साल बीस साल पुराना हो, किसी भी कॉलेज में आप चाहें तो एडमिशन ले सकते हैं। हैदराबाद के सारे कॉलेजेस जो पंद्रह या बीस साल पहले के एफिलिएटेड हैं वो अच्छे कॉलेज हैं, उनके पास लैब की अच्छी फैसिलिटीज़ भी है और वहाँ से कोर्स करने के बाद प्लेसमेंट भी आपको मिल सकता है।
अच्छा, ओके, बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया सैयदा बानो फ्रॉम कर्नाटका। इन्होंने सर एक सवाल लिखा है और बड़ी हिम्मत करके ये सवाल इन्होंने लिखा है। हम आपके माँ बाप से गुजारिश करेंगे और साथ ही साथ सर भी कुछ एडवाइस करना चाहेंगे और टेलीविज़न के ज़रिए आज प्रोग्राम के ज़रिए सर भी आपके माँ बाप से बात करेंगे इंशाल्लाह। इन्होंने लिखा है कि sir I have recently finish my class tenth with A grade, अल्हम्दुलिल्लाह, A plus grade.
माशाअल्लाह माशाअल्लाह।
I am much interested to continue my studies and move uh, move further, but I have no permission uh, from my parents. I have no support from anyone. Please suggest me. क्या करना चाहिए सर? ये आगे पढ़ाई करना चाहती हैं, ट्वेल्थ पास किया है, ए प्लस ग्रेड है, एक अच्छा ग्रेड है, आगे बढ़ सकती हैं। आप इन्हें क्या कहना चाहेंगे? इनके पास कोई सपोर्ट नहीं है और माँ बाप की परमिशन नहीं है।
तमाम लोगों से मैं जो अभी इस प्रोग्राम को देख रहे हैं उनसे गुजारिश करूँगा कि देखिए लड़कियों को आप पढ़ाएं और उनको आगे बढ़ने का मौका दें, क्योंकि मुझे एक चीज़ यहाँ पे कहना है थोड़ा I mean एक जी
क्योंकि एक लड़की यहाँ पर अगर सवाल भेज रही है और इतना अच्छा ग्रेड है और वो भी मतलब नाम बता रही हैं, अपने जगह का नाम बता रही हैं, इसका मतलब इनके अंदर कुछ तो है जो ये कहना चाहती हैं आज।
जी और ए ग्रेड लाना आप देखें, और जाहिर सी बात है एक मजहबी फ़रीज़ा भी बनता है कि हम लड़कियों को पढ़ाएं और लड़कियों को आगे बढ़ाएं, क्योंकि अगर एक लड़की पढ़ी लिखी होगी तो जाहिर सी बात है आज वो किसी की बेटी है, कल किसी की वाइफ और आने वाले वक्त में किसी की माँ। हम लोगों ने इस प्रोग्राम में इसी इसी चैनल से एक बार बताया था कि माँ की गोद इंसान की पहली तरबियत गाह है, वहीं से इंसान की शुरुआत होती है। आप सोचें अगर माँ पढ़ी लिखी होगी और बच्चा क्यूरियोसिटी से किसी क्वेश्चन को पूछेगा तो उसका जवाब देगी, और अगर बच्चों को शुरू से ही उनके क्वेश्चंस का आंसर मिलने लगे तो बच्चा बहुत इनोवेटिव आइडिया का होगा और बहुत बेहतरीन उसका फ्यूचर होगा। तो मैं आपके माँ बाप से यहाँ से दस्त बस्ता गुजारिश करता हूँ कि आपको आगे बढ़ाएं, आपको पढ़ाएं, और अगर किसी तरह से कोई फाइनेंशियल अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो WIN यहाँ से आपको स्कॉलरशिप के तहत आपकी फ़ीस वगैरह के बारे में भी सोच सकता है। आप यहाँ पे WIN के स्कॉलरशिप स्कीम के लिए अप्लाई करें, हम लोग इंशाअल्लाह आपकी मदद करेंगे। और आपके पेरेंट्स से फिर से यहाँ पे मैं मुअद्दबाना गुजारिश कर रहा हूँ कि आप अपनी बच्ची को आगे बढ़ाएं और पढ़ाएं।
हाँ, रीज़न तो पता चले क्यों नहीं पढ़ाना चाह रहे हैं।
जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर एडवाइस करने के लिए, और आपने पूछे गए सवालों के जवाब और व्यूवर्स ने जो सवाल किए थे उसके जवाब भी आपने मुतमईन बख्श दिए हैं। अगर उनके पास कोई और सवाल है और डाउट्स है तो इंशाल्लाह वो नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपके सामने रखूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया sir. Career opportunities in law जो बहुत डिफ़िकल्ट समझा जाता था और दूर से देखने में ऐसा लगता था कि शायद ये करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन पूरे एपिसोड में जिस तरह से आपने हमारे व्यूअर्स को बताया है, जितनी आसानी से आपने बताया, मुझे ऐसा लग रहा है कि वो मुश्किल ऐसा लग रहा है, लेकिन अगर करेंगे तो आसान राह हो जाएगी उनके लिए।
बेशक, और इस प्रोग्राम का मकसद ही ये है कि सारी चीज़ों को आपके सामने एलेबोरेटेड फॉर्म में रखा जाए ताकि आपको चीज़ें आसान दिखने लगें और समझ में आने लगे।
हाँ, क्योंकि छोटी छोटी बातों की तरफ भी आपने इशारा कर दिया है कि अगर अब चुनना है तो इन बातों का ख्याल रखना होगा।
राइट, जिन्होंने घर से कदम बाहर निकाला है UPSC civil services prelim examination के लिए, उनको यहाँ से ऑल द बेस्ट, बहुत सारी दुआएं। और जिन मोहतरमा ने यहाँ पे नेट एग्जामिनेशन के बारे में लिखा था उनके लिए बहुत सारी दुआएं।
उनके लिए भी। जी
और जिस बच्ची ने टेंथ के बाद अपने एजुकेशन को आगे बढ़ने में जो अपनी परेशानी का जिक्र किया है, मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ कि उसकी तमाम परेशानियाँ दूर हों। और उनके पेरेंट्स से यहाँ से फिर से मैं गुजारिश करता हूँ कि आप अपनी बच्ची को आगे बढ़ाएं। बच्ची होनहार है, ए ग्रेड लाना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और बच्चियों में एक सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि उनके अंदर डेविएशन नहीं होता है, डिवोशन बहुत ज़्यादा होता है और साइकोलॉजिकली अपने पेरेंट के सारी चीज़ों से बहुत क्लोजली वो जुड़ी होती हैं। उनके इज़्ज़त का, उनके नाम का बहुत ध्यान उनके जहन में होता है। तो बच्चियाँ अगर आगे बढ़ रही हैं तो उनको आगे बढ़ाएं, क्योंकि जब तक बच्चियाँ आगे नहीं बढ़ेंगी समाज नहीं बदलेगा।
बिल्कुल। चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर। इंशाल्लाह अगले एपिसोड में फिर आपसे मुलाकात होगी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका।
जी हाँ नाज़रीन, जाते जाते एक बार फिर से आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि आप अपना जब सवाल हमें भेज रहे हों तो अपना नाम ज़रूर लिखें, साथ ही साथ अपने शहर का भी नाम लिखें। और अगर आप चाहते हैं कि आपका नाम टेलीविज़न पे नहीं लिया जाए तो आप नीचे मेंशन कर सकते हैं, तो हम आपका नाम नहीं लेंगे। लेकिन ये सवाल आप ज़रूर भेजें, क्योंकि आपके सवाल के ज़रिए ना जाने कितने लोगों को जवाब मिल जाएगा। सवाल भेजने के लिए याद रहे हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine nine three zero four seven four one four seven. साथ ही साथ ईमेल के ज़रिए भी आप अपने सवाल हमसे पूछ सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है win Islam at the rate Gmail dot com. इंशाल्लाह अगले एपिसोड में हम vaccine development, career opportunities in vaccine development के बारे में बात करेंगे, क्योंकि आजकल कोई ऐसा नहीं है सर जो वैक्सीन का नाम ना सुन रहा हो।
पूरी दुनिया में एक अभी जो उभरती हुई चीज़ निकल के सामने आई है वो आई वैक्सीन।
जी
सबको इंतज़ार भी है वैक्सीन का।
हम्म।
तो अगले प्रोग्राम में वैक्सीन बनाते कौन लोग हैं, कैसे आप वहाँ पहुँच सकते हैं, आप उस कौन सा प्रोफेशनल कोर्स आपको या आपके पास किस तरह की डिग्री होनी चाहिए, उस पर हम लोग बात करेंगे। बहुत बेहतरीन एक टॉपिक आपने यहाँ से इनिशिएट किया है।
ओके जी, बहुत शुक्रिया। तो याद रहे, career opportunities in vaccine development, कैसे आप वैक्सीन डेवलपर बन सकते हैं, इसके बारे में हम इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में बात करेंगे। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए, बने रहिए Channel WIN के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।